सुप्रभात प्यारे बच्चो, स्वागत है आपका हिंदी की कक्षा में। जानते हो बच्चो ये कौन हैं? देखो देखो कौन आपसे मिलने आया है? जी हाँ ये हैं जानवर, एनिमल्स। येस, तो आज की वीडियो में हम जित्र समीट जानवरों की पहचान करेंगी, उनके बारे में जानेंगे और उनके नाम याद करेंगी। सबसे पहले हम बात करेंगी पालतु जानवरों की। पाल्तू जानवर, ऐसे जानवर, जो हमारे साथ हमारे घरों में या फार्म हाउस में साथ रहते हैं। ये चित्र है गाए का। गाए पाल्तू पशु है और गाए हमें दूद भी देती है। और ये है बक्री, बक्री भी हमें गाएं की भाती दूद देती हैं और गाएं और बक्री दोनों का ही दूद बहुत ही पॉस्टिक और तकत्वर होता है। और ये है इनसान का सबसे फफादार जानवर कुट्टा बेटा यहां ता में आधात का जोड भी लगेगा फिर बनेगा कुट्टा और ये है घोड़ा घोड़ा बहुत तेज दौड़ने वाला और तकत्वर जानवर है और हम इसकी सवारी का मज़ा भी ले सकते हैं। और ये है भेड़ जानते हो बच्चो भेड़ के बालो से उन तयार होती है जिससे की हम सर्वियों में अपनी स्वेटर, मोजे और टोपिया बनाते हैं और वो हमें ठंड से बचाती हैं। तो बच्चो अब बढ़ते हैं जंगल की तरफ और मिलते हैं कुछ जंगली जानवरों से। जंगली जानवर ऐसे जानवर जो बहुत ही खुंखार, खतरनाक और जंगल में रहते हैं। अरे भागो भागो देखो कौन आया। जंगल का राजा शेव जो की बहुत ही ताकतवर, निडर और बहादूर होता है और खतरनाक भी। और ये है भालू। जानते हो बच्चो भालू को शेहत खाना बहुत पसंद है। लेकिन ये भी जंगली जानवर है और बहुत ही खतरनाक होता है। अरे अरे जोर जोर से बजाओ बाजरा, देखो आये हाथी राजा। हाथी ये जंगल का बहुत ही बड़ा जानवर है और इसको गन्य और केली खाना बहुत पसंद है। बहुत ही ताकतवर है ये। मस्त कलंदर ये है बंदर। बंदर भाथी शरारती और नखट होता है जिसे की फल खाना बहुत पसंद है। और अंत में ये है लोमडी। लोमडी जो की जानवरों में सबसे चतुर और होशियार जानवर होता है। तो बच्चों अंत में आप सभी मुझसे एक वादा किरो। कि आप कभी भी किसी भी जानवर को परेशान नहीं करेंगी। उनको मारेंगे नहीं। और अपने आसपास रहने वाले भूखे जानवरों को खाना जरूर खिलाएंगी। जैसे कुत्ता, बिल्ली या गाएं को। ठीक है। और बच्चों एक और बात। जब भी आप चड़िया घर जाएंगे ना अपनी मम्मी या पापा के साथ। तो खुद को जंगली जानवरों के पिंजरे से हमेशा दूर रखना। क्योंकि वो जंगली जानवर हैं। बहुत ही खतरनाक होते हैं। आपको नुकसान भी पहुँचा सकते हैं। ठीके बच्चो, बच्चो मैं आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। आपका दिन शुब हो। धन्यवाद बच्चो, सब्सक्राइब करी, लाइक और शेयर करी।